आप लोग जीत रहे हैं, तीन शून ने हैं, 169, 166, 154, कोई एक कॉमन फैक्टर, सुधान शुत्रिवेदी मोदी जी के नितुरत में, जो हमने चार आयाम की राजनीत की है, नमबर वन, कल्यान कारी कारे, गरीबों को उनकी आवशक्ता के नुसार, विवस्ता उसे तुनेशित करना, नमबर दो, विकास के कारे, इंफ्रास्टक्ट, नमबर तीन, सुरक्षा, देश की आंतरिक और वाह सुरक्षा, इस्टैबलिश करना, और नमबर पूर, सांस्कृतिक गौरव, इन चारों को मोदी जी के नितुरत में हमने जो इस्थापित किया है, यह उस राजनीत के पृ आप पूरी दुनिया में पिछले कई वर्तों से लगातार सब्से लोक्ति और यहां पर एक और बात है, यह क्रेडिबिल्टी की पॉल्टिक्स की विजीत है, क्रेडिबिल्टी क्यों कह रहा हूं, आख्री समय में आप अनाफ श्राफ वारे ले ले लेते हैं, हमारे साह रह रेनुका, रेनुका, रेनुका जी, लगता है, हां, कंप्रेट कर ली जाप सुधान श्राफ जी आप कंप्रेट कर लीजे, कंप्रेट कर लीजे। से सेग्मेंट को तब देते हैं तो मोदी जी की गारेंटी गारेंटी अब आकी धपोर शंक हैं वह यह भी दिखाई पढ़ रहा है चुनाव परणाब अचा इंडी अलाइंस के फ्यूचर को लेकर आप किस सरह से देखते हैं मतलब इन चुनावों में यह इतनी बड़ी हार के बाद राहुल गांदी के चेहरे पर जो चुनाव संभ़ता लड़ा गया तो इस चुनाव में हार के बाद इंडी अलाइंस का फ्यूचर आपके एसाब से सुधान शुत्रिवेदी और ब्रैंड राहुल की भी बात कर लेते हैं इन चुनाव परिणामों के बाद निश्यत रूट से फले ही उपर से इंडिया एलाइंस के उसे दुख हो रहा पर इंडिया एलाइंस के ज़्यादा तर घटक जिसमें त्रणमूल कॉंग्रेस भी होगी नितिश कुमार जी भी होंगे अखिलेश जी भी होंगे शरत पवार जी होंगे उनके दिली दिल में लड़वपूट रहें होंगे कि अब हम हकीकत में जो चाहेंगे वो कर भापाएंगे То हो सकता कॉंग्रेस के दिल में महरम हो और उनके दिल में एध हो रए Arendaill तो मानी हुई बात है ये छेतरी दलों के लिए लेकिन इंट्रेस्टिंग ये है फिरी दलों के माते पर बलशिकन पढ़ने वाली बात है लेकिन सुदानशुत तिलंगाना में सुदानशुत तिलंगाना में सुदानशुत तिलंगाना में कॉंग्रेस को जो एक बड़ी बड़त मिल रही है वो एक फैक्टर बहुत बड़ा है दक्षिन कॉंग्रेस युक्त हो गया है करणाटक के बाद तिलंगाना क्या आपको लग कि Kongres हम त серьलंगाना में ची हमने मजबूत रड़ा ही लड़ी थी। एमके के मन में सबसे पहले खत्रे घंटी बजेगी जिसके सनातन धर्म के विनाश करने के स्टेटमेंट को भी कॉंग्रेस को गया है। क्या आपको लगता नहीं है कि देश भर में अगर ये ट्रेंट देखने को मिलेगा तो उत्तर प्रदेश के अंदर भी अगर मुसलमान कॉंग्रेस को उपर रखेंगे ऐसे ही बाकी प्रदेशों में रखेंगे तो वो बाकी दलों के लिए सेट बैक है जिसको मुस्लिम वोट म देना पड़ जाएगा? जो आज छेत्री दलों के पास मुसलिम वोट है वो पहले कॉंग्रेस के पास था यानी अश्टरडे अब कल उन्हें डर लग रहा फिर कॉंग्रेस के पास पहुँच जाए तो मुझे लगता है अब इंडिया गटबंदन में सीटों का बटवारा या उत्तर भारत में उत्त कास सेंसस पर भी एक तरीके का रेफेरेंडम ये जना देश, ये देश का रेफेरेंडम कह सकते हैं? जब ये कहा जाता था कि क्लास की पॉलिटिक्स होती थी, अगणा पिछला दलिल, अब वो दौर चला गया, अब देश की और उस समय देश की साथ चलता है, अगर हम राजस्तान की बात करें तो राजस्तान के कई संभागों में बीजेपी को बड़त है, लेकिन गहलोत का किला उस तरह से नहीं हिल रहा, जोदपुर वाला जिस तरह से हिलना चाहिए था, अभी तक की ये अपडेट है, गुजर बेल्ट के अंदर बीजेपी का प्रदश्यन बेतर हुआ है, 11 सीटों में बीजेपी आगे देखने को मिल रही है, 11 से 12 सीटों में बीजेपी आगे चल रह परफॉर्मेंस रही काम हुआ है उसके आज परिनाम सब के सामने है संगठन ने जो काम किया उसके परिनाम सब के सामने है बहुत अच्छी जीत है मधिप्रदेश के जनता को एके सब को बदाई तो अशनी वी वैशनव को आपने सुना बंपर जीत भारती जनता पार्टी की हिंदी पट्टी मधिप्रदेश 36 गड़ राजिसान 30 से बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी मधिप्रदेश में क्लियर मेंडेट 116 मैजिकल फिगर 160 क्लियर मेंडेट राजिसान की बात कर लिजे 99, 107 क्लियर मेंडेट पष्ट जनादेश 36 गड़ की बात कर लिजे 96 बहुमत का अकड़ा 54 बीजेपी क्लियर मेंडेट टेलंगाना में हलाकि कॉंग्रेस पार्टी को 66 सीटे मिलती नजर आ रही हैं सुधानशू त्रिवेदी हमारे साथ लगतार बने हुए हैं लेकिन हमें एक बार सुधानशू मैं आपी के पास आ रहा हूँ सुधानशू मद्यप्रदेश, 36 गड़, राजिस्थान, कॉंग्रेस के बड़े नेता कह रहे हैं कि सनातन का श्राप लगाए कॉंग्रेस पार्टी को देखे अब वो तो आचार हैं तो कह सकते हैं अगर श्राप की हम बात कहें तो जब से कार सेवकों की हत्या करने वालों का समर्थन किया था कॉंग्रेस ने अब इसे संयोग मान लीजे या दैवयोग मान लीजे उसके बाद से कभी कॉंग्रेस को इस पश्ट वहमवत नहीं मिला हिंदू राष्ट जैसे विशे पर भी घुमा फिरा के समर्थन कर जाएंगे और वहीं आप तमिल नाडु में हिंदू धर्म के समूल नाच की कॉंफरेंस करवाएंगे और उसका मौन समर्थन करेंगे कि अब अब हनुमान भक्त कमल नाच की रेलि नहीं होने दी थी लेकिन कमल नाच क्या करते कमल नाच को मेरत करेंगे पॉपेश बगेल अकेले लड़ते हुए दिखाई दिये इन सब चीजों का नुकसान हुआ लेकिन फिर मैं कहा रहा हूँ सुनामी है ये भारतिय जन्ता पार्टी की तीनों पूरे हिंदी पट्टी के अंदर और तेलंगाना में कॉंगरस की प्रचंड और बहुत बड़ी जीत है इसमें कोई दोराय नहीं है अरुन का भी हम रुक कर सकते हैं लेकिन मैं फिर आपको बता दूँ कि तीन चीज़े बहुत बड़ी है इस समय जो सबसे बड़ी खबर है कि 36 गड़ के अंदर लगबग लगबग पूरी कैबिनेट का सफाया हो रहा है भुपेश भगेल अपनी दस तच करता हुआ और मद्दबरदेश के तो क्या कहने 160 के पार और कॉंग्रेश कमफटेबल है अपते लंगाना के अंदर 66 पर ये बड़ी अपडेट है सीधा अरुन सिंग का हम रुक कर सकते हैं अरुन सिंग हमारे साथ है अरुन ओवर टू यू क्या अपडेट है क्या आपको लगता है कि हुआ क्या है अब देकि एक छोटी सी तस्वीर दिखा के मैं बताऊंगा कि बीजेपी की बस इतनी सी कहानी है प्रधानमंत्री से शुरू है और प्रधानमंत्री पर खतम है आप ये पोस्टर देखिए प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी घरीब कल्यार उ आप देखिए यहां पर पीजेपी दफ्तर में सेलफी का दौर शुरू हो गया भारती जन्ता पार्टी का गमशा पहन के यह युवा नेता है आप लोग युवा नेता है क्या कहेंगे एक सो साट सीट मिल रही है आप लोगों को अभी तक रुजानों में अरे बात करो बताईए क्या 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 कहेंगे बहुत ही और हमारे पीजेपी की तरफ से हमारे युवा नेता जीतेंगे यह देखिए यह जो युवा नेताओं का दल है इसका नित्री तो कौन करेगा अभी तैय नहीं हुआ है लग रहा है कि मुख्यमंत्री का जिस तरह से अभी तैय नहीं कि कौन बनेगा शिवरास सिंग ही कंटीनिव करें कोई और बनेगा उसी तरह इनका नेता तैय नहीं लेकिन दूसरी तरफ मैं आपको लेके चलता हूं भारती जंता पार्टी का जो दफतर है वहां पर ढोल नगाड़े बहुत देर से बज रहे हैं बहुत